जी, और देखिए कभी-कभी ऐसा होता है एक सवाल ट्रिलियन डॉलर्स का हो जाता है।
जी।
तो कल अगर आप देखें जब प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हुई, पहला सवाल था 50 बेसिस पॉइंट के आप कितने और करेंगे, उन्होंने कहा कि दो और आ, हम रेट हाइक्स कर सकते हैं। दूसरा सवाल ये आया आ, दो दो बजकर सैंतीस मिनट अमेरिका टाइम, हमारे यहाँ लगभग ग्यारह बज के सैंतीस मिनट था और बारह बज के सात मिनट था, और वो सवाल जब उन्होंने आंसर किया कि 75 बेसिस पॉइंट, 75 बेसिस पॉइंट क्या आप बढ़ाएँगे रेट, उन्होंने बोला वो हमारी टेबल पे बिल्कुल नहीं है, अभी हम उसको नजरअंदाज कर रहे हैं। यूएस मार्केट दो परसेंट चढ़ गए, खत्म होते होते लगभग तीन परसेंट, एक ट्रिलियन डॉलर्स कल मार्केट कैप अमेरिका की बढ़ गई। वो एक सवाल हमें आ, ले गया। इसमें क्या सीक्रेट क्या अनिल जी? रेट्स तो उन्होंने बढ़ाए 50 बेसिस पॉइंट, अप्रैल में लग रहा था 50 बेसिस पॉइंट आएगा तो दुनिया खत्म हो जाएगी, कल मार्केट्स ने इसको वेलकम किया। ये है क्रेडिबिलिटी सेंट्रल बैंक की और ट्रांसपेरेंसी, क्योंकि पूरे अप्रैल में ये घोषणा करते रहे। और कल भी मैंने आपके साथ शेयर किया था Anil ji, CME Fed watch tool जो है वो जो यील्ड कर्व दिखाता है अमेरिका का, पब्लिकली अवेलेबल डेटा होता है कि ओवरनाइट स्वैप्स में क्या चल रहा है, वो ऑलरेडी दर्शा रहा था 99.9 परसेंट के 50 बेसिस पॉइंट रेट हाइक आएगा। तो ये बहुत उम्दा तरीके से पॉवेल ने मैनेज किया है। ये अभिमन्यु इंपैक्ट चल रहा है मार्केट्स में, क्योंकि क्या होता है, आपने 2000 से अगर आप बैलेंस शीट्स देखें, चार मुख्य सेंट्रल बैंक्स की, अमेरिका, जापान, यूरोप और चाइना, इन चारों की बैलेंस शीट ढाई ट्रिलियन डॉलर थी 2000 में, 6 ट्रिलियन तक आई 2008 के संकट में, और अब 30 ट्रिलियन डॉलर पहुँच गई है। तो इतना बड़ा नोट छापने का जो मुहिम छेड़ी गई है पिछले 14 साल से, उसमें से निकलना एक अभिमन्यु के चक्रव्यूह के समान है। तो घुस तो गए, नोट छाप तो लिए, अब वो नोट निकालने में बहुत मुश्किल है, क्योंकि मार्केट्स का क्या होगा, इकोनॉमीज का क्या होगा। आ, आप देखें तो 1980 में अनिल जी कोई भी कंट्री ऐसी नहीं थी जिसका डेट टू जीडीपी, मतलब उसके ऊपर जितना कर्जा है उसके मुकाबले में उसका जीडीपी एक गुना से ज्यादा हो। आज टॉप 25 कंट्रीज ऐसी हैं जिनका डेट टू जीडीपी सरकारी, कॉर्पोरेट्स और हाउस होल्ड तीनों मिला के 300 परसेंट से ज्यादा हो गया। और उसमें अमेरिका सबसे अग्रसर है, जापान है, चाइना है, यूरोप के सारे देश हैं। तो बहुत बड़ा कर्जा है दुनिया के सर पे, बहुत लिक्विडिटी डाली गई है बहुत कम इंटरेस्ट रेट्स पे, उसको निकालना अभिमन्यु का चक्रव्यूह से निकलने के समान है। वो कल संकट था। इनफैक्ट इस साल के शुरुआत में जब फरवरी में यूक्रेन का संकट आया तो एक बड़ी स्टडी निकाली गई थी अनिल जी के मार्केट के लिए खतरा किसका बड़ा है, पॉवल ज्यादा घातक रहेंगे मार्केट्स के लिए रेट्स बढ़ा के, कि पुतिन ज्यादा घातक रहेंगे यूक्रेन के संकट के चलते। तो कल पावल ने तो अपना काम बहुत बेखूबी कर दिया, मार्केट को बिल्कुल झटका नहीं दिया और ये भी उसको सांत्वना दी कि हम जैसे बैलेंस शीट कम करेंगे वो धीरे-धीरे करेंगे और हम सॉफ्ट लैंडिंग करवा के दिखाएंगे। तो अभी के लिए तो खतरा टला है फेड का। ओवरऑल देखें अनिल जी, जब इंटरेस्ट रेट बढ़ने शुरू होते हैं अमेरिका में, उससे एक साल पहले मार्केट बढ़ता है, इस बार ये मार्केट गिरा, उसके तीन महीने पहले मार्केट बढ़ता है, इस साल फिर गिरा।
हम्म।
उसके आगे चल के देखें तो तीन महीने में मार्केट ज्यादातर गिरता है।
हम्म।
पिछले सात इंटरेस्ट साइकिल्स अगर देखे जाए, चार बारी मार्केट गिरा, वो हो गया मार्च अप्रैल में हो गया, अब हमारा ये खत्म हो गया।
हम्म।
छह महीने पे मार्केट केवल दो बारी गिरा सात में से, और बारह महीने में केवल एक बारी गिरा, और मार्केट अच्छा रिटर्न देता है अगले बारह महीने में जब रेट हाइक शुरू होता है, क्योंकि उस रेट हाइक आप कर रहे हैं, इकोनॉमी अच्छा करिए, कॉर्पोरेट्स अच्छा कर रहे हैं। दूसरी बात, जब इन्फ्लेशन पीक करती है, जो हमारी उम्मीद है कि मई जून में अमेरिकी इन्फ्लेशन पीक कर जाएगी, तो बारह महीने मार्केट बहुत अच्छे रिटर्न देता है। तो ओवरऑल मैक्रो सुधर रहे हैं अनिल जी, और इसलिए रेट बढ़ाए जा रहे हैं। और अभी भी रेट बहुत ही लीनियंट है, बहुत ही नीचे नेगेटिव रियल रेट्स पे चल रहे हैं, क्योंकि इन्फ्लेशन अगर सात परसेंट है और आपका रेट अभी भी कल के हाइक के बाद भी पॉइंट सेवन फाइव से एक परसेंट के बीच में है, तो नेगेटिव रेट्स पे ही आप चल रहे हैं। ये अगर आम टाइम होता हम कहते बहुत स्टिमुलेटिव है इकोनॉमी के लिए, तो इकोनॉमी तो दौड़ेगी अमेरिका की, उसके साथ मार्केट्स भी अच्छा करेंगे। बारह महीने के लिए हमें लगता है कि संकट टल गया।